Hello friends, welcome again. तो आज इस वीडियो के अंदर हम लोग कंप्लीटली Theta के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। और इससे पहले जो हमारा ग्रीक हम लोगों ने स्टार्ट किया था, ऑप्शन ग्रीक वाला मॉड्यूल जो हमारा स्टार्ट किया था, उसके अंदर हम लोग अभी डेल्टा के बारे में बात कर चुके हैं। अभी हम लोग Theta को यहाँ पर समझ रहे हैं। Theta हमारे पोर्टफोलियो में अगर हम लोग ऑप्शंस को बाई कर रहे हैं तो कैसे इफेक्ट कर रहा है, अगर हम लोग ऑप्शंस को बेच के चल रहे हैं तो हमारे पोर्टफोलियो में इसका क्या यहाँ पर योगदान होता है, उसका क्या इफेक्ट होता है, उसको अभी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप में से जो लोग यहाँ पर सीरीज को कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे होंगे, सो ये डिस्कशन हम लोग पहले कर चुके हैं कि हमारे ऑप्शन का प्रीमियम जो होता है वो इन पांच वेरिएबल के ऊपर डिपेंड होता है। पांच वेरिएबल कौन से होते हैं? Strike, spot, time, rate of interest and volatility. ये हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं। ये पांच वेरिएबल दिन भर यहाँ पर मार्केट के अंदर चेंज होते रहते हैं और उसके कारण हमारा ऑप्शन का प्रीमियम यहाँ पर ऊपर नीचे होता रहता है। तो Greeks हमको क्या बता रहा था, हम लोगों ने वहां पर डिस्कस किया था, जैसे हमारा चेंज इन अंडरलाइन प्राइस, अगर हमारा अंडरलाइन प्राइस यहाँ पर चेंज होगा तो उसके कारण हमारे ऑप्शन का भाव कितना ऊपर जाएगा, कितना नीचे जाएगा, ये हमको डेल्टा ग्रीक बता रहा था। ये हम लोगों ने अभी तक बात की हुई थी। उसी तरीके से हमारे पास one of the important Greek में से एक होता है Theta. यहाँ पर Theta बेसिकली हमको ये बता रहा है कि एक दिन के निकल जाने से हमारे ऑप्शन का प्रीमियम क्या होगा, कम होगा, ज्यादा होगा, ये हमको Theta बता रहा है। मतलब एक दिन के बीत जाने से हमारे ऑप्शन की प्रीमियम के ऊपर किस तरीके का इफेक्ट देखने को मिलेगा वो हमको Theta उसका ग्रीक बताएगा, करेक्ट। Theta के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारे पास इसका मूवमेंट डिफाइंड है कि यहाँ पर एक दिन निकलेगा, मतलब एक एक दिन यहाँ पर हमको ऑप्शंस एक्सपायरी की तरफ लेकर जा रहा है। सो ये मूवमेंट हमारे पास एग्जैक्टली आता है, करेक्ट। बट स्पॉट का मूवमेंट हमको प्रेडिक्ट करना होता है, अंडरलाइन प्राइस का मतलब कि वो ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है, उसके कारण हम लोग डेल्टा को प्रॉपरली यूज नहीं कर सकते। तो Theta का मूवमेंट हमारे पास डिफाइंड है, तो ये एडवांटेज हमको Theta यहाँ पर दे रहा है। तो इसको अभी हम लोग और समझने की कोशिश करते हैं कि Option Premium के दो कंपोनेंट यहाँ पर होते हैं। Option Premium के दो कंपोनेंट हमारे पास होते हैं, एक उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू होती है ऑप्शन प्राइस की और एक उसकी टाइम वैल्यू होती है। मतलब कोई भी ऑप्शन का भाव चल रहा है, सो मान लो कि किसी ऑप्शन का भाव यहाँ पर 178 चल रहा है, करेक्ट। तो इसके अंदर दो वैल्यू है, एक है टाइम वैल्यू और एक है इंट्रिंसिक वैल्यू। हो सकती है कि यहाँ पर टाइम वैल्यू जीरो हो, हो सकती है कि यहाँ पर इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो हो, किसी ऑप्शन में यहाँ पर इंट्रिंसिक वैल्यू फुल होगी, टाइम वैल्यू जीरो होगी। तो दो वैल्यू यहाँ पर बेसिकली होती है, टाइम वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू। ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पहले। फिर भी यहाँ पर हम लोग क्विक रिकैप करते हैं। देखिए अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, ओटीएम ऑप्शन की बात करते हैं। अगर करंट मार्केट प्राइस किसी अंडरलाइन स्टॉक का यहाँ पर 100 चल रहा है और हम लोगों ने स्ट्राइक लिया 110, तो हमारा ओटीएम ऑप्शन हो गया, आउट द मनी ऑप्शन। अब इसका भाव यहाँ पर चल रहा है बारह रुपए, करेक्ट। तो अभी अगर आज ही हम लोग एक्सपायरी कर दें और एक्सपायरी के दिन भाव यहाँ पर हंड्रेड रुपीज के हंड्रेड रुपीज ही रहा, सो इन that case ये ऑप्शन हमारा क्या हो रहा है, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब इसके अंदर जो ये ट्वेल्व रुपीज हमको दिख रहे हैं ये यहाँ पर सिर्फ टाइम वैल्यू है, because option को एक्सपायर होने में अभी टाइम है, that's why यहाँ पर ये बारह रुपए अपने को दिखाई दे रहे हैं। जैसे जैसे हमारा ऑप्शन एक्सपायरी की तरफ पहुंचेगा सो ये ट्वेल्व रुपीज यहाँ पर क्या होंगे, धीरे धीरे इसको जीरो होना है, करेक्ट।
क्योंकि हमारा जो स्ट्राइक है वो आउट द मनी है। तो एट द एंड अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो इसके अंदर हमको इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो दिख रही है। और अगर हम लोग यहाँ पर किसी इन द मनी ऑप्शन को अगर देखते हैं तो करंट भाव चल रहा है अंडरलाइन का सौ, स्ट्राइक अगर हम लोग नाइन्टी का ले लें, सो इन दैट केस यहाँ पर आपको एक इंट्रिंसिक वैल्यू देखने को मिल रही है और हमारा ऑप्शन क्या हो गया यहाँ पर इन द मनी हो गया। तो ये स्ट्राइक हम लोग चूज कर रहे हैं, ये आईटीएम ऑप्शन है, इसके अंदर इंट्रिंसिक वैल्यू दिखेगी हमको भी। सो ऑप्शन का प्रीमियम यहाँ पर चल रहा है सोलह रुपये फॉर एन एग्जाम्पल। सो इसके अंदर क्या हो गई, दस रुपये की हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू हो गई और छह रुपये की हमारे पास टाइम वैल्यू हो गई। अभी अगर एक्सपायरी के दिन ये भाव यहाँ पर हंड्रेड के हंड्रेड पे क्लोज होता है, सो इन दैट केस इस सिक्स रुपीज को यहाँ पर जो टाइम बचा है इसके अंदर इसको जीरो होना है, जो टाइम यहाँ पर बचा है उसके अंदर इसको जीरो होना है, करेक्ट। या फिर हम लोग इनडायरेक्टली ये भी बोल सकते हैं कि इस ऑप्शन का प्रीमियम, बिकॉज अभी ऑप्शन को एक्सपायर होने में टाइम है, दैट्स वाई इसका भाव यहाँ पर सोलह रुपए चल रहा है। टाइम है तो प्रोबेबिलिटी है कि स्टॉक ऊपर नीचे जा सकता है, दैट्स वाई यहाँ पर इसका भाव छह रुपए प्लस चल रहा है। ये अपने को समझना है। और एक्सपायरी के दिन अगर भाव सौ रुपए पे क्लोज हो रहा है तो यहाँ पर इस सिक्स रुपीज को जीरो हो जाना है और आपका ऑप्शन कितना पैसा देगा आपको, दस रुपए का प्रॉफिट देगा। तो इस छह रुपए को अगर मान लो कि तीन दिन के अंदर एक्सपायर होना है तो वो कैसे होगा, उसका मूवमेंट अभी हम लोग समझ लेते हैं। आई होप कि यहाँ तक क्लियर होते आ रहा होगा। अगर यहाँ पर एक बार की ओर देखने की जरूरत पड़ रही है तो फिर से रिवाइंड करके यहाँ से फिर से स्टार्ट करो, क्योंकि फिर अगर यहाँ तक क्लियर नहीं होगा तो आगे का कॉन्सेप्ट फिर हमको डाउट करेगा। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे ये बात करूँ कि Theta क्या है एग्जैक्टली में, जो अभी तक हमको समझ में आया, तो वो यहाँ पर ये है कि किसी भी ऑप्शन का जो भी प्रीमियम चल रहा है उसके अंदर से कुछ अमाउंट रोज यहाँ पर टूटेगा, बिकॉज ऑफ कि एक एक दिन निकलता जा रहा है हमारा, तो वो हमारा Theta है। एक दिन के बीतने पे हमारे ऑप्शन का भाव कितना टूट रहा है और अदर Greeks को कांस्टेंट करते हैं, सो वो हमारा Theta निकल जाएगा, करेक्ट। अभी इस केस में हमारे पास टाइम वैल्यू कितना आ रहा था, टाइम वैल्यू कितना आ रहा था हमको, सिक्स रुपीज आ रहा था। इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी आ रही थी, टेन रुपीज आ रही थी। तो अगर हमारे पास तीन दिन बच रहे एक्सपायरी में, ये थर्ड डे है, ये सेकंड डे है और ये आज का दिन चल रहा है, सो अगर इन छह रुपए को टूटना होगा तो सबसे ज्यादा प्रीमियम इस दिन टूटेगा। तो यहाँ पर एक रैंडम फिगर में लिख रहा हूं कि अगर छह रुपए को टूटना होगा और आपने इस ऑप्शन को बेचा हुआ है, सो आपको टाइम वैल्यू कैसे रिसीव होगी, बिकॉज जो भी ऑप्शन बेचते हैं सो हमको टाइम वैल्यू रिसीव होगी। सो यहाँ पर आपको एक रुपये मिल जाएगा, यहाँ पर हो सकता है आपको डेढ़ रुपये मिल जाए, यहाँ पर बचा हुआ आपको टू पॉइंट फाइव मिल जाए। सो जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर ऑप्शन की एक्सपायरी की तरफ जाएंगे हमको टाइम वैल्यू ज़्यादा मिलना स्टार्ट हो जाएगी। मंथ के स्टार्टिंग में अगर हम लोग ऑप्शन बेच के खड़े रहते हैं सो इन दैट केस हमको लॉसेस होने के भी चांस है, बिकॉज प्रोबेबिलिटी पूरी है कि स्टॉक वॉलेटाइल हो सकता है, ऊपर नीचे जा सकता है। सो इन दैट केस हमको वहां पर बचना है। और इसको मैंने इतना सिंपल करके और समझाने की कोशिश की है, हम लोग वेबिनार्स के अंदर इनको बहुत सिंपल समझाते हैं। नॉन फाइनेंशियल बैकग्राउंड के जितने भी लोग हैं उसके लिए हम लोग एग्जाम्पल का यहाँ पर यूज़ करते हैं, तो आपको यहाँ पर और क्लियरिटी आ जाएगी। मान लो कि आप एक बिजनेसमैन हैं, करेक्ट, और आप क्या करते हैं, अदर सिटीज़ में जाते हैं और वहाँ पर कुछ क्लाइंट्स है आपके, आप उनको कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, सो आप उनसे सर्विसेज का कुछ चार्ज लेते हैं, करेक्ट। सो आप किसी अदर सिटी के अंदर यहाँ पर गए, सो आप यहाँ पर क्या करेंगे, होटल लेंगे, होटल के अंदर आपने एक रूम लिया, उसका आपको कुछ चार्ज होगा। सो मान लेते हैं कि आपने जो होटल लिया उसका टेन थाउजेंड पर डे का यहाँ पर चार्ज है। अब आप यहाँ पर रुके, उसके बाद आपने अपना बिजनेस स्टार्ट किया, तो आपने ये अमाउंट तो पे कर दिया और आप अपने क्लाइंट से मिले, यहाँ से जो भी आपने बिजनेस किया एक दिन के अंदर, उसके कारण आपको यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड का इनकम हुआ। आपने क्लाइंट्स को कुछ सर्विस दी होगा, उसके कारण आपको फोर्टी थाउजेंड का कुछ इनकम हुआ। तो यहाँ पर अगर मैं आपकी नेट प्रॉफिट की बात करूं तो मोटे मोटे तौर पे मैं ये बोल सकता हूं कि फोर्टी के आपको मिले, टेन के आपके होटल में लग गए, तो आपको यहाँ पर कितना मिला, थर्टी के, करेक्ट। सो ये जो दस हजार रुपये हमारे लग गए, ये एक टाइम के लग गए, मतलब उस होटल में रुकने की कॉस्टिंग भी आपको ऐड करना पड़ेगी। तो जब भी हम लोग ऑप्शन ट्रेड में ऑप्शन को बाई करके चलते हैं तो हमको ये कॉस्ट तो चुकानी पड़ेगी। अगर आपका बिजनेस यहाँ पर जीरो हुआ होता तो आप यहाँ पर क्या कहते, आप उस सिटी के अंदर गए, आपको बिजनेस नहीं मिला, आपकी क्लाइंट से आपको पैसा नहीं मिला, सो आपका यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज का लॉस होने वाला था, कंफर्म लॉस होने वाला था, करेक्ट। अगर यहाँ पर दो दिन रुकना पड़ जाए और बिजनेस फोर्टी का उठा रहे हैं, सो इन that case क्या बोलेंगे हम लोग, फोर्टी माइनस ट्वेंटी के आपका प्रॉफिट ट्वेंटी के का होगा। सिमिलरली ऑप्शंस के अंदर भी हमको क्या मिल रहा है, हमको Theta यहाँ पर पे करना पड़ता है। जब जब आप ऑप्शन को बाई करके चलेंगे आपको पर डे बेसिस पे Theta की वैल्यू मार्केट को देनी पड़ेगी। तो आपको यहाँ पर कितना सही होना पड़ेगा उसकी कैलकुलेशन अभी हम लोग कर लेते हैं। देखिए, जो ऑप्शन बायर है उसके पास एक ही कंडीशन होती है, उसको सही होना पड़ता है, वो भी लिमिटेड टाइम के अंदर, तभी वो यहाँ पर प्रॉफिट बना सकता है। ये कंडीशन अपने को पता है। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए good bye.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.